मौन में ही सनलगन है वो मौन ही माना गया है अब भगवान की प्रती बोलिए जितनी आवश्यक्ता है उतना बोलिए लें लोगों की दशा कुछ अलग है चार जने पड़े लिखे बड़े सिक्षित सिक्षित चार जने मिलते हैं तो बस या तो बोलेंगे आपका कोट अच्छा है जाकिट अच्छी है कहां से लिए जापान से लिए लें महता जी का तो ऐसा था अरे मेरा एक कोट ऐसा था अभी वो काफी ओल्ड हो गया तो अभी नहीं पहनता और क्या दिया शादी में क्या दिया उसमें उसने क्या दिया अरे मेरी शादी नहीं देखिया आपने क्या देशी घी के लड़ू बनी थी यानि वो बातें अनर्गल बातें जिन से कोई लेना देना नहीं है जीवन में या तो भविश्व में जाके बात करेंगे और या फिर जो बीट गया है उसमें जाके बात करेंगे और प्रजेंट की पोजिशन यानि वर्तमान ख्षण को बिल्कुल ज्यान नहीं देंगे, गवा देंगे और परमात्मा की प्राप्ति वर्तमान क्षन में है ना बविश में है, ना भूत में है वर्तमान में है वो वर्तमान में मौझूद है ना बविश में है, ना वर्त भूत में है, भूत काल में है वर्तमान में प्रभू का वाश है इसलिए आप जहां पर भी हैं बोलते हैं तो मौन आप संतुलित जो अपने ऐसे वानी बोली है जो जिसमें भगवान का भी नाम आता हो जिस वानी के बोलने से आपका काम सदता हो जिस वानी के बोलने से आपका मन प्रसन्न होता हो जिस वानी के बोलने से भगवान प्रसन्न होते हो आपका कोई कारिय ने रुके उतनी वानी भोलिए इसको मौन ही कहा है मौन हो के बैठने के लिए तो किसी को नहीं कहा ने कोई हिमाले के संत को ना कोई ग्रस्त को ना कोई ब्रह्मचारी को नहीं जितनी आवशक्ता है उतना बोलिए और जो भी बोले हो उसमें भगवान की महिमा का गान जरूर कीजिए बाकि तो वो ही है जो पाँच औरत मिलके बात करती है मेरी अंगोठी हीरे की है तेरी में ये क्या है बोलो ये पन्ना है अच्छाँचा भाई ये सब बातें बातें ये सांसारिक बातें करने से आपको कुछ नहीं मिलेगा लोग न जाने क्या-क्या अपने मस्तिस के अंदर भरे रखते हैं और फिर उसको वाणी के द्वारा निकालते रहते हैं नहीं, भरिये भी शुद और निकाली भी शुद तो मन के, मन प्रसन होता है मौन रहने से यानि नपी तुली बाते करने से जितनी आपको आविशक्ता है भगवान की कथावारता करने से भगवान का कीरतन भजन करने से आप गाई है, अलापों के साथ गाई है वो आपका मौन ही है, भगवान की प्रतिक आई है मौन शब्द कहा एक है कि संसारी के मुंडें बातों से आप मौन रही है शांत रही है संसार मने जाने कौन कौन क्या क्या कर रहा है किस किस की गाथा आप गाते फिरोगे किस-किस की कीरती का गान करोगे एक की कीरती का गान कीजिए जो स्तरवत्र है औराम है, कृष्ण है अल्ला है वाहि गुरू है उसकी कीरती का गान कीजिए तो आपका मौन है आत्विनिग्रहा यह अपनी इंद्रियों पर, मन पर सयम रखिए इसको कहा है आत्विनिग्रहा जिन व्यक्तियों की इंद्रियां अपने काबू में जिनका मन अपने काबू में वो प्रसन है वो मन भी प्रसन है जिसके आदिंता में इंद्रियां रहती है पाँच ग्यान इंद्रियां हैं हमारी पाँच कर्मिंद्रियां है ये इंद्रियां हमारे वश्व में रहनी चाहिए यानि मन के वश्व में रहनी चाहिए मन इनकी लगाम है जैसे घोडों के लगाम होती है मलगाम डीली हो तो ये इदर उदर भागती जैसे घोड़े इदर उदर भागते हैं रत के और रत को लेकर कहीं अंद कूप में भी गिरते हैं फिर या कोई इदर जाता है कोई उदर जाता है सब painful होते हैं तकलीफ देते हैं बीमारी आती हैं इंद्रिया जब बश्में नहीं होती हैं तब जाके सारी बीमारी आती हैं सारे पाप करने लग जाती हैं पापों में रुच्छी करो जाती हैं पुर्णों में नहीं इंद्रिया मन के बश्में रहनी चाहिए मन बुद्धी के आदिन रहना चाहिए और बुद्धीर मन दोनों आत्मा के आधिन रहने चाहिए यानि आपके आधिन आप आत्मा है तो आपका मन और बुद्धी आपकी आधिनता में रहना चाहिए मन आधिनता में रहेगा बुद्धी आधिनता में रहेगी तो ये इंद्रियां भी आधिनता में रहेंगी आत्म विनिग्रहा इन पर निगना नी रखिये कोई इंद्री किदर जा रही है कोई इंद्री किदर जा रही है कोई इंद्री संभूगों के लिए लालाई थोठी है कोई इंद्री रस्गुले खाने के लिए लालाई थोठी है कोई इंद्री किसी को अपशब्द बोलने के लिए क्रोध करने के लिए गल्ट बोलने के लिए लालायत उठी है कोई इंद्री अनेको नारियों के नरों की खुश्वू लेने के लिए खड़ी हो गई है कोई रूप के पीछे पागल हो गई है कोई सुनने के पीछे बागल हो गई है ये इंद्रियों को कंट्रोल रखी है ये इंद्रियों अगर अपने कंट्रोल में नहीं है तो आपका जीवन रूपी रत कहीं अंधकूप की और में चला जाए है इसलिए भगवान स्री कृष्ण कहते हैं कि जो तप आप करते हैं वो मेरे लिए कीजिए और तप क्या है ये तो जान लीजिए इसलिए तीन तपों का यहां उधारन दिया है ये मन का तप कहा है शारिर एक तप कहा फिर वानी का तप कहा ये मन का तप है जिस मन को तपानी से आपकी भावना शुद्ध होती हो तो भावना शुद्ध तभी होगी जो मन के आधिन्ता में इंद्रियां रहेंगी ये दस्तों इंद्रियां मन की स्वाधिंता में रहनी चाहिए मन के आधिंता में रहनी चाहिए मन के अंडर में रहनी चाहिए मन इनकी लगाम है और मन बुद्धी के अंडर में रहना चाहिए और बुद्धी आत्मा के अंडर में रहनी चाहिए यानि यह सभी क्रियाएं तभी हो सकती हैं जब हम भगवान की शरण में रहें अन्निता बड़ा मुश्किल है भगवान की शरण को बुला दें तो यह तो असंबह हो जाएगा फिर तो यह संसार में बटकेगा मन भी, बुद्धी भी, शरीर भी और संसार के भी से भोगव में पड़ा रहेगा तो फिर इसके जनम मरन जरा व्यादी इसके उपर सवार रहेंगी बार-बार जनम लेगा, मरेगा बीमारी आएंगी, बुड़ा पाएगा तकलिफों से खिरा रहेगा और यह मिर्तिश संसार में जनम लेगा बार-बार यहां पड़ा रहेगा जैसे कोई चूसे वे गन्य की छोई को फैंक देता है और फिर उसी को उठा के फिर चूसता है ऐसे बार-बार उसी को चूसेगा हर जनम में वोई शादी, व्याओ, बच्चे पहलाएगा वोई कमाएगा पत प्रतिष्टा के लिए पचेगा वावाई के लिए पचेगा अब मिलेगा तो पता नहीं क्या वावाई मिले या दुआएं मिले या बददुआएं मिले ये तो उसके कर्मों के पीछे है लिए वावाई भी मिले संसार में सारे संसार से तो उसकी वैल्यू क्या है ओ तो शरीर छोटता है सब वावाई छोट जाती है फिर कहीं अलग जनम लेता है जाकर के और वावाई किस से मिल रही है ये भी तुझेरा सोचिए क्या मूर्चित लोगों से आपको तालिया मिल रही है तो इन तालियों की क्या वैल्यू है और जागरित एक महापुरुष्टे भी आपको सुनने को मिल जाया है शब्द की वाः तो आपका जीवन धन्न हो जाया है तो ये महापुरुष्ट या संत की जबान से आपके प्रती वाः निकले तभी जब जाके आपने कोई शुद्ध काम किये हो परमात्मा के भजन किये हो परमात्मा की शर्ण ली हो संतों को प्रीम किया हो तो उनके मुझे वाह मिलती है जनक रिशी की तरह आप बने हो प्रलाद महराज की तरह बने हो दुरू महराज की तरब बनियों तो पूरे ब्रह्मान के संतों के मुझे और भगवान के मुझे भी वाँ शब्द निकलता है और उस वाँ शब्द की कीमत है लिए पूरे संसार के मुर्चित लोग भी आपको वाँ वाँ शाबास शाबास तो उसकी क्या वैल्यू है उस शाबासी की इसलिए सत्कर्म कीजिए सत्कर्म का फल सच्चा आता है और सच्चा फल जो आता है उससे आप बुरे काम तो करी नहीं सकते उसको तो भगवान को यारपन करते हैं सत्कर्मों में उसको लगाते हैं तो तब भी करते हैं मन को प्रसंद करते हैं अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करते हैं मौन नपे तुले सब बोलते हैं जरुत जितनी है उतना बोलते हैं जो बोलते हैं बगवान की बगवा बगवत बावित होकर बोलते हैं ता आप मौनी हैं खड़ेश्वरी बावा की तरह मौनी बनने की आवश्यक्ता नहीं है जिन खड़ेश्वरी महाराज का ध्यान चिलम सिग्रेटों में लगा है मान प्रतिष्टा पाने में उलजा है या कोई छोटी मोटी भौतिक सिद्धी प्राप्त करने के लिए अपनी शरीर को कष्ट में बना रखा है वो आवश्यक्ता नहीं है भावशन शुद्धी जो आपकी भाव भाव क्या है आपकी विचार आपकी विचार आपकी भावना जब शुद्ध होगी तो मन प्रसंद होगा आपका और भावना तो शुद्ध जब हो गी आपकी कुछ शुद्ध कर्म की होंगे शुद्ध कर्म करने से भावना स्ट यह होती है प्रेम करने से भावना शुद्ध होता है सत कर्म करने से भावना शुद्ध होती है दान पुर्ण करने से भावना शुद्ध होती है किसी की मदद करने से भावना शुद्ध होती है सत्संग का अनंद लेने से भावना शुद्ध होती है शास्त्रों की शरण लेने से भावना शुद्ध होती है भगवान की शरण में ज शुद्ध कीजिए भावशन शुद्धीर भगवान गहते हैं यह भावना को शुद्ध कीजिए अपनी विचारों को शुद्ध कीजिए विचार शुद्ध होंगे तो उसको कहा है मन का तप विचार मन के अंदर उठते हैं बिचार मन के अंदर उठती तो आपके बिचार शिद्ध उठे तो मन परसन होता है अशिद्ध उठे तो मन मलीन होता है मन मलीन होगा तो मलीन काम करवाएगा मलीन ता में आपको कश्ट होगा यद करोसी यद शनासी यज्जुहोसी ददासियत यद तपश्चसी कौंतेयो तद कुरू सुमदर पड़म तो आपकी भावना शिद्ध होगी आपके विचार शिद्ध होगी तो आपके कर्म ब्यावार शिद्ध होगी और शिद्धता का फल शिद्ध आता है और वो अने को शिद्ध कर्म करवाता है वो भगवान की कर्म करवाएगा भगवान की सेवा करवाएगा शिद्ध फल आपके शिद्ध कर्मों का शिद्ध फल शिद्धता में जागा और शिद्ध भगवान से अधिक शिद्ध कौने वो भगवान को अरपन हो जाएगा अरजुन के हिर्दय में प्रशनत उठा होगा कि भगवान आप कहता रहें यद करोसी यद शनासी यद जोसी ददासी यद पश्यसी कौन तेयो तद करूस्वा माद अरपनम लेकिन ऐसा करने से क्या होगा अरजुन के मन में प्रसुन तो उठा होगा और भगवान ने इस प्रसुन को भाप लिया होगा जो हम भापते हैं आप भापते हैं तो क्या भगवान ने नहीं भापा होगा बाप लिया, इसलिए उन्होंने तुरंती एक दूसरा स्लोक कहा, वो है स्लोक नंबर, चल करके 28-28 स्लोक, नवे अध्यागा, आईए तो इस स्लोक के प्रांगण में चलते हैं, जिससे आपको ऐसा करने का फल विदित हो जाएं, भगवान कह रहे हैं कि शुवा शुभ फले र मोक्ष से कर्म बंदन हैं, हे अरजुन ऐसा करने से, यानि जो तु कुछ करता है, खाता है, हवन करता है, दान करता है, तब करता है, यह मुझे अरपन कर, इनका फल मुझे अरपन कर, ऐसा करने से हे अर्जुन जो शुब और अशुब का जो फल मिलेगा उससे तो मुक्त हो गयागा तो यहाँ पर हमको शुब और अशुब कौन से फल हैं ये जानना चाहिए हम शुब फल तो उसको कहते हैं अपने जीवन का शुब फल मिले कि हम देव लोगों में चले जाएं ये तो शुब हुआ तो फिर हम दान पुर्ण करते हैं शुब कर्म करते हैं देवताओं को पुरसंद करने के लिए हवन भी करते हैं लिए जो भी क्रिया करते हैं हम देवताओं की पृति करते हैं स्वर्ग लोग पाने के लिए शुब पाने के लिए उचे लोग पाने के लिए उचा पद पाने के लिए उचा रूप बल पाने के लिए उचे भोग पाने के लिए यह हम कारी करते हैं तो हमको ऐसे कर्म करते करते ऐसे पुर्ण कर्म करते करते स्वर्ग तो मिल जाता है उच्छे लोग तो मिल जाते है लिए उच्छे लोगों में जो हमारे पुर्ण कर्मों का अभा हो जाता है भोग करते करते उच्छे लोगों में लोगों में जा करके भोग करते करते जब अभा हो जाता है पुर्ण कर्मों का जब पुर्ण कर्म जीरों हो जाते हैं तो हमको वापिस नीचे गिरना पड़ता है नीचे फिर आना पड़ता है मरत लोक में ये मनुष्य लोक में मनुष्य बनने के लिए या कभी कोई अपराद कथा हो गई हो तो सुर और कुत्ते बिल्ली भी बनना पड़ सकता है कहते हैं कभी-कभी देवताओं का पत्न हो जाता है कोई शाप वस्तों उनको ब्रक्ष भी बनना पड़ता है इंद्र के अंग में शरीर में एक सहस्र एक हजार भग हो गई थी आपको ये कतायाद होगी गोतम रिशी के सापसे इंद्र गोतम रिशी की पत्नी सुन्दर थी